पिसले दो सालों से हम लगातार यही बाते बोलते आ रहे हैं और कई सारे यूटूबर्स हैं, कई सारे सोशल मीडिया पर लोग हैं वो सिर्फ यही बाते बोल रहे हैं कि Bollywood आखिर बरबाद क्यों हो रहा है बॉलूड के बरबाद होने की असली वज़य भी इन लोगों ने बता दी है हम कई बार अपनी वीडियों में कहते हैं कि बॉलूड अपने घमन्ड के चलते बरबाद हो रहा नेपोडिजम के चलते बरबाद हो रहा है और सबसे बड़ा बात जो हिंदूत के उपर हमले कर रहा है उन चीजों के चलते बरबाद हो रहा है और एक मुद्दा जो सबसे एहम है वो है सुशान सिंग राठपूत का मामला इन फैन्स को ये लगता है कि हम बॉली उड के बहुत बड़े दुश्मन हैं हमें बॉली उड से बहुत बड़ी नफरत हैं ऐसा नहीं है हमें बॉली उड में उन लोगों से प्रॉब्लम है जो बॉली उड को अपने बाप दादा की जागिर समझ कर बैठे हुए हैं और जिसक इनकी बातों पर भी आपको यकीन ना हो तो भाईया कहीं जाकर थोड़ा सा चुलू भर पानी देखकर उसमें डूब मरो कहानी ऐसी है कि सुभाज गई ने बता दिया है कि बॉल्यूड अपने घमंड के चलते और बहुत जादा जो फीज चार्ज करता है बेवज़ा उसके चलते बरबाद हो रहा है इनका ये कहना है कि आखिर लोग ये बोल रहे हैं कि साउट की कम बज़ेट वाली फिल्में बॉक्स ओफिस पर बंपर कमाई कर रहे हैं लगते हैं और फिल्मों में बदलाव करने लगते हैं अपने हिसाब से स्क्रिप्ट चलाने के लगते हैं उसमें तरद रखी चेंजेस करने लगते हैं मनमानी करने लगते हैं शूटिंग करने के दौरान पर लेकिन साउथ में फिल्मों को बहुत ही dedication के साथ, मेहनत के साथ, इमानदारी से cultural चीजों को ध्यान में रखते वे बनाया जाता है। जबकि Bollywood में हम western culture की तरफ बढ़ रहे हैं, हम उनी चीजों को अपना रहे हैं, जो यहां के लोग पसंद नहीं कर रहे हैं। आज कल के actors बहुत तबड़ी फीस मांग रहे हैं ऐसा लगता है कि director और producer इन actors ये कहते हैं कि आप कितनी फीस लेंगे इनसे एक teacher बनकर student की तरफ पूछा जाता है कि आपको किस तरह का प्रश्णपत्र परुसा जाए यानि कि ये खुदी film में decide कर लेते हैं आज के actors कि film कैसी बननी चीए कैसे direct की जानी चीए director को तो ये लुग भाव भी नहीं देते हैं इनका ये कहना है कि मुझे आज भी याद है कि रजनी कान सर ने किस dedication के साथ film में काम किया था काम के प्रती उनका समरपड, भगवान में, विश्वास, इन सब चीजों को मैं कभी भूल नहीं सकता लेकिन आज कल की जो यूआ पीडी है, जो आज कल के actors हैं, ये अपनी personal branding में लगे हुए हैं ये film में कम विग्यापन जादा करते हैं, फिल्मों को छोड़ कर ये विग्यापन करने के लिए दौड़ पड़ते हैं, इसलिए मैं इन्हें साबुन तेल वाला actors बोलता हूँ सुबात करीगा, ये कहना है कि आज कल के actors के पास वो चुनोती भरे scene नहीं रह गया है, जैसा कि पहले के जमाने में होता था, पहले के कलाकार चीजों को समझते थे, दो-दो दिन अपने role के लिए practice करते थे, उसी में जीते थे, लेकिन आज कल इन चीजों से इन कलाकारों को फरक नहीं पड़ता है, इनके भीतर एक अलगी खमंड आ गया है, क्योंकि आज कल के कलाकारों को exposure कुछ जादा ही मिल रहा है, अपनी personal branding में, विज्ञापन में ये कुछ जादा ही लगे हुए है, इनकी personal life वो personal रही नहीं गई है, personal life और fans के बीच और media के बीच इन्होंने द अगवान और culture की बात करते हैं, लेकिन उन चीजों को अपनी फिल्मों में सही तरीके से दिखानी पा रहे हैं, आपको ये समझना होगा कि जब आप इंडिया की audience के लिए फिल्में बना रहे हो, तो आपको उसी तरह से सोचना चाहिए, और उसी तरह की फिल्म बनानी चाहि हाँ, बाहर की तकनीकी VFX इन चीजों को अगर आप अपनी फिल्मों में लेकर आते हैं, तो वह अच्छी बात है, जो इस देश का DNA है, वही यहां के फिल्मों में भी होना चीए, लेकिन ऐसा हो नहीं रहे हैं, मतब सुभाश गई ये बाते कह रहे हैं, तो आप समझ लिदे कि हम अपनी वीडियो में जूट कहते हैं, जो चीजे चल रही हैं वही बताते हैं, अब तुम लोगों को बुरा लग जाता है, तो इसमें कोई क्या ही कर सकता है